नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. नरेंद्र मोदी ने गाजा में कत्लेआम रोकने को लेकर प्रस्ताव से भागकर पूरे देश की नाक कटा डाली है कि गांधी बाबा का भारत छटाक भर के एक गुंडे देश की निरंकुशता के आगे थर-थर कांप रहा है। दुनिया पूछ रही है कि अहिंसा और न्याय के प्रति जिस भारत की प्रतिबद्धता के हम कायल थे, उसे छप्पन इंची छाती वाले विश्वगुरु ने क्या इतना कायर बना दिया है कि वो संयुक्त राष्ट्र में वोटिंग से ही भाग खड़ा हुआ। इंडिया और भारत पर मर मिटने वालों ने भारत की साख को ही दांव पर लगा दिया। एक कायर, लिजलिजे और समझौतावादी देश की तरह दर्ज हो रहे हैं हम। नरेंद्र मोदी ने सत्तर वर्षों में बनी वैश्विक साख को एक पल में मिट्टी में मिला दिया। दुनिया याद रखेगी कि जब इजराइल गाजा में सात हजार से ज्यादा लोगों की हत्याओं का जश्न मना रहा था और संयुक्त राष्ट्र महासभा में इसे तत्काल रोकने का प्रस्ताव आया था, तब भारत इससे भाग खड़ा हुआ था और तब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुआ करते थे। दुनिया याद रखेगी कि जब भारत ने इजराइल की शान में वोटिंग से भागने का फैसला किया, तब गाजा पट्टी में तीन हजार बच्चों की लाशें पड़ी हुई थी। भारत की नाक कट गई है कि उसके वोटिंग से भाग खड़े होने के बावजूद प्रस्ताव तो पास हो ही गया ना, मतलब जात भी दे दी और भात भी ना मिला। क्या आप यकीन करेंगे कि इजराइल बचाव और राहत के काम में लगे लोगों को भी नहीं छोड़ रहा है? और किसी और की बात छोड़ दीजिए, वह संयुक्त राष्ट्र के कर्मचारियों को नहीं छोड़ रहा है। United Nations Relief and Works Agency ने बताया कि इजराइल ने हमारे सत्तावन कर्मचारियों को मौत के घाट उतार दिया है, जबकि वो सिर्फ लोगों की मदद कर रहे थे। फूड पैकेट, पानी, दवाइयां, जरूरत की चीजें बांट रहे थे। नरेंद्र मोदी को कोई बताए कि गाजा अब किसी शहर का नहीं, एक विशाल कब्रिस्तान का नाम है, जहां बच्चों तक को कफन और ताबूत मयस्सर नहीं हो रहे। नरेंद्र मोदी को कोई बताए कि वहां लूडो नहीं खेला जा रहा है, प्राणायाम नहीं हो रहा है, कपालभाति नहीं हो रहा है। ऐसे ही नहीं आया था गाजा पर बमबारी रोकने का प्रस्ताव। यूएनआरडब्ल्यूए ने युद्ध विराम की अपील की थी। संयुक्त राष्ट्र की इस एजेंसी के अधिकारियों के मुताबिक गजा के लोगों को लग रहा है कि वो अलग थलग और अकेले पड़ गए हैं और दुनिया को उनके बच्चों और औरतों की चीखें तक सुनाई नहीं दे रही हैं।
यहां तक कि गांधी के देश भारत को भी नहीं। जरा सोच कर देखिए, इजराइल ने संयुक्त राष्ट्र राहत एजेंसी के सत्तावन कर्मचारियों को भी मार डाला है। जी हां, सत्तावन। और अब यूएनआरडब्ल्यूए ने चेतावनी दी है कि हमारे पास लोग नहीं हैं और कुछ ही दिनों में हमारा काम बंद हो सकता है राहत और बचाव का। नरेंद्र मोदी को बताया जाए कि गाजा के बच्चे भूख से छटपटा रहे हैं, औरतों की छाती में अपने नौनिहालों के लिए दूध नहीं उतर रहा क्योंकि उन्हें खाना नहीं मिल रहा है। अट्ठाईस अक्टूबर को केवल दस ट्रक, जी हां केवल दस ट्रक बीस लाख से ज्यादा लोगों के लिए पानी, खाना और दवाइयां लेकर गजा में दाखिल हुए। इनके साथ स्वास्थ्य कर्मियों की एक टीम भी थी, लेकिन राहत एवं बचाव कार्य में जुटी एजेंसियों का कहना है कि यह मदद बहुत कम है। वहीं फलस्तीनी रेड क्रॉस सोसाइटी ने खबर दी है कि हमारी एम्बुलेंसों में तेल नहीं बचा है, डीजल नहीं है और कुछ ही जीवन रक्षक मशीनें काम कर रही हैं और अभी तक गजा में ईंधन ले जाने पर सहमति नहीं बनी है। और ऐसी सूरत में भारत का लड़ाई रोकने के प्रस्ताव पर महासभा में वोटिंग से भाग खड़ा होना। अब जरा यह भी देख लीजिए कि 27 अक्टूबर को गजा के नागरिकों की सुरक्षा और मानवीय मदद को जारी रखने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा में लाया गया प्रस्ताव था क्या। संयुक्त राष्ट्र ने कहा कि हम विभिन्न पक्षों से तनाव कम करने, हिंसा से दूर रहने की अपील करते हैं। हम इजराइल से हमलों को तत्काल रोकने की अपील करते हैं। लेकिन हैरानी की बात यह है कि हमेशा से अहिंसा के रास्ते पर चलने वाले भारत ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में उस प्रस्ताव से ही दूरी बना ली, वोटिंग से भाग खड़ा हुआ। अब समझिए कि इस दूरी ने कैसे भारत की नाक कटा दी। वो ऐसे कि भारत के भागने से कुछ हुआ नहीं, सिवाय इस बात के इतिहास में दर्ज हो जाने के कि भारत हजारों बच्चों को मार देने वाले एक बर्बर देश का विरोध करने की हिम्मत नहीं रखता। इस प्रस्ताव के पक्ष में 120 देशों ने वोट किया, 14 देशों ने इसके खिलाफ मतदान किया और भारत समेत 45 देशों ने वोटिंग से दूरी बनाई। लेकिन सबसे ज्यादा हैरानी भारत के रुख से हुई, क्योंकि भारत पहले दिन से आजाद फलस्तीन का समर्थक रहा है और किसी भी तरह की हिंसा के खिलाफ खड़े होने का हिमायती। कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी ने भारत सरकार के इस फैसले की निंदा तो की ही, साथ ही शर्मिंदगी भी जताई। उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि महात्मा गांधी कहते थे, आंख के बदले आंख पूरी दुनिया को अंधा बना देती है। इसके साथ ही उन्होंने आगे लिखा, मैं स्तब्ध और शर्मिंदा हूं कि हमारे देश ने गाजा में युद्ध विराम के लिए मतदान करने से परहेज किया। हमारे देश की स्थापना अहिंसा और सत्य के सिद्धांतों पर हुई थी, जिन सिद्धांतों के लिए हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने जीवन का बलिदान दिया। ये सिद्धांत संविधान का आधार है जो हमारी राष्ट्रीयता को परिभाषित करते हैं।
वे भारत के नैतिक साहस का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के सदस्य के रूप में इसके कार्यों का मार्गदर्शन किया। जब मानवता के हर तकाजे को तहस नहस कर दिया गया है, लाखों लोगों के लिए भोजन, पानी, चिकित्सा आपूर्ति, संचार और बिजली काट दी गई है और फलस्तीन में हजारों पुरुषों, महिलाओं और बच्चों को मारा जा रहा है, तो स्टैंड लेने से इनकार करना और इसे चुपचाप देखते रहना गलत है। एक राष्ट्र के रूप में हमारा देश अपने पूरे जीवन काल में मानव मूल्यों के सभी आधारभूत चीजों के लिए खड़ा रहा है। तो क्या यह शर्मिंदगी केवल प्रियंका गांधी की है, या फिर इसमें देश के एक बहुत बड़े हिस्से की शर्मिंदगी भी शामिल है, जो गाजा में दूध और पानी के लिए तड़पाए जा रहे बच्चों, बमों से उड़ाए जा रहे बच्चों और अनाथ किए जा रहे बच्चों के लिए जिम्मेदार टुच्चे इजराइल के आतंक के खिलाफ है। तो फिर यह दिखावा क्यों कि हमने फलस्तीन की मदद के लिए कुछ ट्रक सामान भेजे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जब भारत के नागरिक फलस्तीन के निर्दोष बच्चों और औरतों के समर्थन में सड़कों पर उतरते हैं तो पुलिस उन्हें उठा लेती है, उन्हें जेलों में डाल दिया जाता है, उन्हें धमकाया जाता है। अपनी छवि को बचाने के लिए सरकार ने फलस्तीन को राहत सामग्री भेजकर दुनिया भर में इसका ढिंढोरा पीटा, लेकिन इसके उलट देश में फलस्तीन के समर्थन में उठ रही आवाजों को दबाना भी जारी रखा। 7 अक्टूबर के बाद से किस-किस राज्य में फलस्तीन का समर्थन करने वालों के खिलाफ क्या एक्शन लिया गया है, उस पर हमने विस्तार से एक वीडियो बनाया था, आपने देखा भी होगा। नहीं देखा तो हमारे चैनल पर इजराइल फलस्तीन की प्लेलिस्ट में जाकर इसे देख सकते हैं कभी भी। 27 अक्टूबर को दिल्ली पुलिस ने कोई 50 फलस्तीन समर्थक प्रदर्शनकारियों को हिरासत में ले लिया। इनका कसूर केवल इतना था कि ये दिल्ली के जंतर मंतर पर इजराइल हमास संघर्ष के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे। प्रदर्शनकारी हाथों में युद्ध और इजराइल के खिलाफ प्लेकार्ड लिए हुए थे और इजराइल के खिलाफ नारे लगा रहे थे। संविधान इसका अधिकार देता है, अभिव्यक्ति की आजादी कहते हैं इसको, लेकिन इसके उलट अपने विचार खुलकर रखने पर पुलिस हिरासत में ले रही है, जबकि प्रदर्शनकारी कोई फसाद नहीं कर रहे थे। उनके प्रदर्शन से किसी को कोई नुकसान नहीं हो रहा था, वो शांतिपूर्ण ढंग से अपनी आवाज उठा रहे थे, लेकिन फिर भी दिल्ली पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। इसका मतलब क्या हुआ? क्या यह नहीं हुआ कि मोदी संयुक्त राष्ट्र से लेकर दिल्ली तक पूरे दिल से इजराइल के साथ खड़े हैं और इसे लेकर किसी के मन में कोई भ्रम नहीं होना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।